स्वागत है आपका टुडे Current Affairs में। शुरू करते हैं आज का प्रश्न। हाल ही में अधिनियमित भारतीय न्याय संहिता बीएनएस नामक आपराधिक संहिता के तहत हिट-एंड-रन मामलों में क्या जुर्माना और जेल की अवधि निर्धारित है? ए. पाँच लाख रुपये जुर्माना, पाँच साल की जेल। बी. सात लाख रुपये जुर्माना, दस साल की जेल। सी. दस लाख रुपये जुर्माना, सात साल की जेल। डी. कोई जुर्माना नहीं, पंद्रह साल की जेल। आंसर बी. सात लाख रुपये जुर्माना, दस साल की जेल। एक्सप्लेनेशन। हाल में लागू हुए भारत न्याय संहिता बीएनएस में हिट-एंड-रन केस के लिए कड़े प्रावधान करते हुए उसमें 10 साल की कैद और 7 लाख रुपए जुर्माने की सजा का प्रावधान किया गया है। इसमें कोई शक नहीं, सड़क हादसों और लापरवाही से वाहन चलाकर होने वाली दुर्घटनाएं भारत में सबसे ज़्यादा होती हैं और उससे सबसे ज़्यादा लोग भी यहीं मरते हैं। अगला प्रश्न, जनवरी 2024 को ब्रिक्स समूह में शामिल होने वाले नए सदस्य कौन हैं? ए. अर्जेंटीना, ब्राजील, दक्षिण अफ्रीका। बी. मिस्र, इथियोपिया, ईरान, सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात। सी. मेक्सिको, ऑस्ट्रेलिया, तुर्की। D. Canada, Japan, Germany. Answer B. मिस्र, इथियोपिया, ईरान, सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात। एक्सप्लेनेशन। एक जनवरी 2024 को शामिल होने वाले नए सदस्य मिस्र, इथियोपिया, ईरान, सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात हैं। विस्तारित समूह को अक्सर ब्रिक्स प्लस कहा जाता है, हालांकि किसी आधिकारिक नाम की घोषणा नहीं की गई है। ब्रिक्स समूह शुरुआत में 2006 में ब्राजील, रूस, भारत और चीन द्वारा गठित किया गया था। 2010 में दक्षिण अफ्रीका को शामिल करने के साथ इसका विस्तार हुआ। अगला प्रश्न।
किस भारतीय राज्य ने 2024 के पहले दिन 108 स्थानों पर एक साथ सामूहिक सूर्य नमस्कार करने का गिनीज रिकॉर्ड बनाया? ए गुजरात, B Karnataka, C Maharashtra, D Rajasthan. Answer A गुजरात। Explanation. गुजरात में 1 जनवरी 2024 को नए साल का स्वागत करते हुए 108 स्थानों पर एक साथ सबसे अधिक लोगों द्वारा सूर्य नमस्कार करने का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया। सूर्य नमस्कार के दौरान सिर्फ मोढेरा सूर्य मंदिर में 2000 से ज्यादा लोग शामिल हुए। अगला प्रश्न, जनवरी 2024 में राजस्थान में भारत और संयुक्त अरब अमीरात के बीच आयोजित संयुक्त सैन्य अभ्यास का क्या नाम है? A desert storm 2024, B desert thunder 2024, C desert cyclone 2024, D desert mirage 2024। Answer C desert cyclone 2024। Explanation. Bharat और संयुक्त अरब अमीरात के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास डेजर्ट साइक्लोन 2024 2 जनवरी से 15 जनवरी तक राजस्थान में निर्धारित है। दोनों देशों की सैन्य टुकड़ियों में 45 कर्मी भाग ले रहे हैं। अगला प्रश्न।
किसे हाल ही में एम.एस. स्वामीनाथन पुरस्कार से सम्मानित किया गया?
A. Lal Krishna Advani, B. S. Jaishankar, C. B R Kamboj, D. Arun Sinha. Answer C. B R Kamboj. Explanation. Chaudhary Charan Singh Haryana कृषि विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर बी आर कंबोज को प्रतिष्ठित एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। कंबोज को यह अवार्ड कृषि विज्ञान के क्षेत्र में वैज्ञानिक और विस्तार विशेषज्ञ के रूप में उनके योगदान के लिए दिया गया। कर्नाटक के राज्यपाल थावर चंद गहलोत ने उन्हें ये पुरस्कार प्रदान किया।